दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे Samsung के उन smartphones के बारे में जिन के लिए Android Pie की टेस्टिंग चल रही है और आने वाले कुछी दिनों में इन डिवाइसेज के लिए जो Android Pie के अपडेट से वो रॉल आट कर दी जाएगी सबसे बिले में आपको बता दूँ कि सूची में जो भी डिवाइसे सामिल हैं उन सभी को Android Pie के साथ में Wi-Fi लेंज पर सार्टिफाइड करवा दिया गया है जिसका मतलब है कि इन डिवाइसे को निश्चत रूप से Android Pie के बिट मिलने वाली है और जल्द ही डिवाइसे के लिए जो अपडेट से वो रॉल आउट हो जाएगी तो यहाँ पर सबसे भी लेकर बात किज़ें समसंग के फ्लेक्सिब डिवाइसे की तो जो समसंग गिलेक्सी Note 9, S9 और S9 प्लस है इन तिनों ही डिवाइसे को अपडेट से वो रॉल आट कर दी गई है इनके अलाव जो समसंग के गिलेक्सी Note 8, S8 प्लस और S8 है इन तिनों ही डिवाइसे को भी नवंबर के महिने में ही अपडेट के साथ में सर्टिफाइड कर दिया गया था उसको जनुरी के महिने में Android Pie के साथ में सर्टिफाइड कर दिया गया है इसके लाव जो समसंग का A8 है 2018 वाला उसको भी जनुरी के महिने में ही Android Pie के साथ में सर्टिफिकेशन मिल चुका है और गई Samsung की S series, Note series, A series के बाद में अगर बात की जाए J series की तो J series के भी दो devices को Android Pie के साथ में certified कर दिया गया है जिनका नाम है Samsung J4 2018 और J2 Core इन दोनों ही devices को अभी फरवरी में ही Android Pie के साथ में certification मिला है और मैं आपको उता दूँ कि जो Samsung का J2 Core है वो एक Android Go phone है तो इसको Android Pie का Go Edition मिलने वाला है और मैं आपको उता दूँ कि फिलाल यह जो list है भी complete नहीं हुए है अभी पहुत सारे ओर devices के भी certification complete होने है तो जैसे ही और कुछ जानकरे निकल कर आएगी तो आपको चैनल पर इन्फर्म कर दिया जाएगा और अगर आप सभी के किसी भी तरह के और कोई सावाल या सुझाओ हो तो नीचे कमेट बुक्स में को ज़रूर डालिए कि उनकी reply आपको मिल जाएगे आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे like और share ज़रूर करेजिएगा और आप मुझे social media channel से भी follow कर सकते हैं इस वीडियो के description में आपको मिल जाएगा चले जल्द ही मिलते हैं नेक्स वीडियो में कुछ नहीं रेकर नहीं अपडेट्स के साथ में तब तक के लिए बाई बाई